ट्रस्ट मी अगर आप इस चीज को सीख गए तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी यू आई को बनाने में ठीक है तो आज किस वीडियों बात करते हैं कि कैसे आप किसी भी डिजाइन को इसली बिल्ड कर पाओगे अपने फ्लेटर फ्लो प्रॉजेक्ट में अब क्या मतलब है इसका अब इसका मतलब यह है सपोज आपके पास एक डिजाइन है अब आपको एक टास्क मिला हुआ है कि मेरे को सेम यही एप का युवाई चाहिए तो आपके पास डिजाइन है बट आप चाहते हो इस युवाई को डेवलप करना अपने फ्लेटर फ्लो में तो आप कैसे करोगे देखो मेरे पास नम्मर अफ प्रोजेक्ट तो नहीं है जो मैं आपको दे दूँगा आप मैंने बना दिया आ एक तो वो तरीका है कि भाई मैं आपके बिहाफ पे सारे प्रोजेक्ट बनाओं और आपको प्रोवाईड कराओं कि भाई मैं आपको एक एप का युवाई है वह आपको देता हूं आप उसको क्लोन कर लो बट मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कि किसी भी एप के ड ले मतलब होता है ये आपकायसे अपने Forum अरेंज करते हो अक्रोट है यह पने अरेंज्स करते हो विजेश्व मतलब जो आपके स्काहिस तरीके से अरेंज करते हो उसको बोलते हैं ये ओट ठीक है तो अगर आपको ये UI design बनाना है तो आप कैसे सोचूँ के पहले इससे पहले मैं आपको कुछ concepts के बारे बता रहा हूँ कुछ visits के बारे बताना चाहता हूँ जिससे आप easily इन चीजों को कर पाओगे जिसमें से है सबसा पहला हमारा row बहुत पार आप यूज कर पाए होगे भी तक दूसरा है हमारे पास column ठीक है तीसरा है हमारे पास stack ठीक है ये तीनों visits है हमारे फ्लेटर फ्लो के और मैं थोड़ा साना इधर से side करता हूँ और इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ इन तीनों को अगर आप समझ गए तो कोई भी design बनाना मुश्किल नहीं आपके लिए देखो सबसे पहला जो row है row एक visit है जो आपके child को अपने child को मतलब आपके child को नहीं row के अंदर जितने भी elements आप लेते हो वो उनको horizontally align करता है horizontally मतलब कैसे कि suppose करो अगर मैं row में एक टेक्स्ट विजिट लेता हूं तो वो इसको ऐसे show करेगा ठीक है इसको मैं अंदर लिख देता हूं अगर मैं एक और container लेता हूं इसी row में तो वो कैसे show करेगा वो इसी के बगल में एक container Show कर देगा ठीक है अब मैं इसी row में एक image भी लेता हूँ तो वो क्या करेगा एक image इसके बगल में place करदेगा ठीक है अब मैं इसमें एक और element लोगा जिसको बोलूँगा मैं richtext ठीक है richtext आपने चुनागो filter flow में क्या होता है तो वो क्या करेगा एक और richtext लेगा और इसके बगल में प्लेस कर देगा इसको बलेंगे रिच्टेक्स तो आपने एक सिमिलारिटी देखी होगी इसमें कि आप इसमें कोई भी विजिट्स ले लो वो उसको होरिजॉंटली अलाइन करता है यह इसका बाइडिफर्ट नेचर होता है कि रो में जो भी एलिमेंट्स आएंगे वो होरिजॉंटलल अलाइन होंगे होरिजॉंटली अलाइन होंगे ठीक है वियर्एज अगर आप कॉलम का यूज करते हो अगर आपका कॉलम का यूज करते हो जरूर नहीं है इसमें सिर्फ यही वाले होते है आप रो के अंदर रो भी लोगे ना अगर आप रो के अंदर मैं एक रो भी लूँगा तो वो भी horizontal align ही होगा ठीक है तो यह मेरे सारे visits को denote कर रहे हैं whereas column क्या करता है column आपकी visits को vertically align करता है ठीक है इस column में जो भी चीज़ें आप लोगे जो भी visits लोगे वो vertically align होगे ठीक है जैसे कि अगर मैं text लूँगा तो text यहां पर आजाएगा मैं इस tag को थोड़ा सा नीचे करता हूं ठीक है टेक्स यहां पर आजाएगा अगर मैं इसी column में container लेता हूं तो वो container ऐसे आएगा इसी column में मैं एक image भी लेता हूं तो simply वो नीचे को कॉलम ठीक है मैं इन सबको अलाइन करता हूं पहले जिसे थोड़ा सा ठीक लगे किदर गया ठीक है तो देख रहे हो यह जितनी भी visits मैंने इस column में लिए वो उनको vertically align करता है तो आपको बस अब इतना समझना है कि रो का by default nature क्या होता और कॉलम का क्या होता है ठीक है अगर हम इस यू आई पर जो मैंने साइड में यू यू आई बनाया है इस मैं इन सभी concept को भी practice करके बताऊंगा जब आपको समझ में आता रहेगा ठीक है तो रो समझ गया करता है बाइडिफॉल्ट आपके visits को horizontally align करता है कॉलम क्या करता है कॉलम आपके यू आई के जितने éléments होते हैं उनको vertically align करता¿ सटेक जो होता है सटैक कहता है मैं आपके visits को horizontally align करूँ आ घॉर तुम ना vertically कर रहे हो ना horizontally कर रहे हो तो मैं क्या रहा हूं कि जैसी मैं थोड़ा सा नीचे आता हूं अब इस टैक क्याता है कि भाई आप जो भी चीजे मेरे अंदर लोगे मैं उसको एक के उपर एक रखता जाएगा कैसे अगर मैं इसमें लोगा एक टेक्स्ट तो वो एक टेक्स्ट यहां आ जाएगा ठीक है और मैं अगर रिस्टेक्स लेता हूं तो वो इसके उपर आ जाएगा ठीक है तो इस टेक्स्ट क्या करता है आपके elements को एक के उपर एक रखने में help करता है अब आपको भाहिया इसका क्या मतलब हो गया मैं इस्टेक्स यूज़़ी नहीं करूँ कभी मेरे को क्या मतलब है कि मैं स्टैग क्यों यूज करूं मेरे को elements के elements उपर रखना ही नहीं पड़ेगा क्यों रखना पड़ेगा मुझे तो देखो इस चीज का कम आती है सपोस्स आप एक image ले रहे हो आपने एक लिया image टैग ठीक है आपने लिया एक image टैग आप चाहते हो कि यहां पर इस कोने पर एक icon हो एक icon हो view का या play का तो उस चीज को अगर आप row में लेते वो आती इसके बगल में अगर उस button को मैं लेता रो में तो आती इसके just बगल में अगर मैं column यूज करता तो उसके just बगल में आती ठीक है बट इस button को थोड़ा च्छोटा करता हूँ अगर इसी बटन को मैं stack को भूल जाओ अभी stack को भूल जाओ अभी मैं क्या कह रहा हूँ अगर यह stack नहों के row होता तो इसके just bugle में आती बट मेरे को यहां पिलाना है कोने में अगर मेरे को अगर यह column होता तो यह इसके नीचे आता बट मेरे को चाहिए इस image विए उपर बटन चाहिए तो इस case में stack काम आता है मैंने पहले image लिया और मैं stack लूँगा तो यह इसके ऊपर आईगी पहले image आए इसके ऊपर बटन आए अब आपको बहिया इसको position कैसे देना तो हम स्टैक में जितने अलिमेंट्स आते हैं हम उसको एक एक करके पोजिशन दे सकते हैं तो मैं सिंग इसको को नहीं में रख दूँगा को थोड़ा साइड करता हूं थोड़ा साइड उसको ऊपर रखते हैं ठीक है और मैं आ जाता हूं यहां पर थोड़ा सा इसको जूम करते हैं अब हम रो और कॉलम समझ चुके हैं स्टैक भी समझ चुके हैं अब हम क्या करेंगे अब हम करेंगे इसको डिकोड कैसे करेंगे दे इक करके तोड़ना ठीगा सबसे पहले मेरेको क्या करना है यह दिजाइन बनाना यह वाला हूअ ठीक है जिसमें एक टेक्स्त होगा और एक बैज आइकन अपिजियां नोटीफिकेशन आइकन बोलते हैं हम बिए सिक फ्लेटर प्रम इसको बैज बोलते हैं अगर मेरेको यह ड default आपको Flutter flow क्या provide करता है स्टार्टिंग में column क्यूं करता है क्यूंकि जो हमारा जो parent element होता है वो column होता है क्यूंकि जो हमारा mobile के जितने भी UIs होते हैं vertically चलते हैं तो parent में हम क्या लेंगे एक column क्यूंकि उस column में जितने भी चीजे लेना चाहते हैं इस के लिए हो this row के लिए लिए हो या इस text के लिए हो या इस container के लिए हो या इसके लिए हो वह हमें vertically align करना तो हम ने Parent के लिए iStarting में सबसे पहले क्या लिया एक column तो मैं यहां पर इसको ना है इसको यहां पर ऐसे कड़ते के देता हूं और एक text देता हूं इसमें मैं लोंगा column ठीक है तो हमारा parent होका ready अब मैं क्या करूंगा मैं सबसे पहले task क्या है इसको build करना morning मैंलिशा और एक batch तो मैं क्या करूंगा एक लोंगा row एक मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में रो ली क्योंकि में को चीजों को horizontally divide करना है इसलिए क्योंकि पहले में में को morning टेक्स दिखाना है उसके बाद बैस दिखाना है तो मैंने रो लिया और इस रो को मैं यहां पे नाम देता हूँ क्या आरो गोए ठीक है था को में रो नाम देदिया और इसको भी अब देखो मैंने एक रो ले लिया अब इसके अंदर में को काए लेना है इसके अंदर मेंको रेना है टेक्स्ट विजिट अर एक बैच्च तुम्हां इस रो के अंदर में जो भी चीज लुआ रोंगा Ama मैंने simply यहाँ पे एक टेक्स्ट विजिट ले लिया और उसके जस्ट बगल में क्या ले लिया एक बैज ले लिया अब क्योंकि मेरे पैरेंट में क्या था रो था तो ये इधर और उसके बगल में जस्ट ये आज चुका है मैं ठीक है तो पहले मैंने कम्प्लिट हो गयाना चीजों को वर्टिकलि मैं नहीं करना था tim ** विजिट मैं इसको बगल में लिखता हूं से यह टेटा क्यों झारा और है अच्छा वाल्रस और यह उसको मैं सीधा करता है कि विजिट है यह मेरा पैरेंट सूंग या है यह परेंट हो गया और इसके अंदर मैं ले लिया एक टेक्स्ट विजिट और एक और है कि इसको अधर करके लेता हूं और यह मेरा हो गया क्या कि यह मेरा हो गया हमारा बैज, ठीक है, तो यह आ गया, साइड में, तो हमारा पहला जो काम था, यह वाला, मॉर्निंग वाला, उसका खेल खतम हो गया, ठीक है, अब उसके नीचे मेरे को एक टेक्स दिखाना है, तो क्योंकि हमने पैरेंट में, जो हमारा पूरा यह दिख रहे हो, यह पूरा जो है, मैं क्या लूँगा, एक टेक्स ले लूँगा, तो यहा पे मेरा बाइडिफल्ट जैसी, एक टेक्स लूँगा, तो मेरा इसके जस्ट नीचे आ जाए, क्योंकि मेरा पैरेंट क्या है, कॉलम है, तो मैं सिम्प्ली, इसमें ले लिया, एक, टेक्स्ट विजिट, ठीक है, बनेगा कैसे समझ रहे हो इस युवाई को सोचेंगे हम कैसे देखो ध्यान से देखो अब पहला जो है पहला जो है हमारा ही कंटेनर आ रहा है कंटेनर हम इसलिए लेंगे क्योंकि हमारे जो रो वगेरा में है रो और कॉलम ना उसमें कोई बाइडिफल्ट कलर बैक्ग्राउं ठीक है मैं इसका कंटेनर लिया है इसको मैं लिख देता हूं यहाँ पर और मैंने यहाँ पर कर दिया अब देखो अब अंदर का डिजाइन सोचो अब यह जो है इसमें मेरी पहली एक इमेज आ रही है उसके बाद कुछ कॉंटेंट आ रहा है ठीक है तो वह देखो यह अपने एक इमेज उसके जस्ट बगल में एककंटेंट तो पहला क्या रहा है रहा है होरिजॉंटली चीज़ होौरिशंटली चल रही है नदेख रहे हो पहले मेरे को एक में चाहिये और उसके बाद कुछ इस content चाहिए तो मैं क्या लूँगा सबसे पहले एक row लूँगा मैं लूँगा एक row ठीक है ज्ञान से देखना अगर आप एक भी step को अगर आपको लग रहा है कि यह confusing है तो आप फिर से देखो मैंने यहाँ पे लिया एक row ठीक है मैंने एक row लिया अब क्यूंकि मैंने रो लि लूँगा उस वह मेरी जो है वह रोड़े हैं कि तो मैं सबसे पहला काम किया करूँगा एक मेंज लूँगा मैंने कि मैंज लिया कि यहाँ पर मैं लिया एक okay image ठीक है मैंने जैसे यहाँ पर image लिया अब यहाँ इमेज लूँगा अब मैं इसको बाहर भी लिख देता हूं यहां पर मैं लिखता हूं इसको हो चीक है इसको मैं लिखता हूं इमस्प मज़्य छीक है ये मैंने इमेज ले लिया थोड़ा सा जूंग कर दो अगर आपको प्रॉब्ल्म वो रहे ही देखने में तो ध्यान से देखना मैंने कंटेनर लिया सबसे पहले क्योंकि मेरे को वगई बढ़ा देना थैंग ऐग बॉक्सिलुक चाहे तो मैने एक और धुसक। पैक्स लिया ओन्ति है तो देख पूलम इसलिया भी ध्यान से देखना यह जो चीजें है ये जो एक तो main box एक तो main layout है उसके अंदर एक दो तीन चीज़े कैसे चल रही है vertically चल रही है न तो मैंने एक image लिया उसके just bugle में क्या लूँगा एक column मैं लूँगा एक यहाँ पे column ठीक है मैं यहां पर लोगँ एक कॉलम और यहां पर मैंने ले लिया अब कॉलम क्यू लिया क्यूंकि में अंदरना तीन टेक्स्ट है एक एक, दो, तीन, यह मेरे को vertically show करने थे, इसलिए मैं लिया यहाँ पे column, तो अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले लूँगा, इसी column के अंदर एक text, तो मैं simply, यहाँ पे लूँगा, सबसे पहले एक text box, इसमें दिखाऊँगा, ready to start, और यहाँ पे मैं लिख भी देता हूं, इसको भी लिख देता हूं, मैं, सेम चीज़ यह यह, यह से में भी text visit ही है, ठीक है, और इसके नीचे देखो, अब मेरे को एक चीज दिखानी है, अब मेरे को चाहिए, इसके just नीचे एक row, रो क्यों चाहिए, क्योंकि मेरे को इसमें एक button दिखाना है, और एक text दिखाना है अगर मेरेको सिर्फ टेक्स दिखाना होता तो मैं direct text लेता इसमें मेरेको क्या दिखाना है एक button और एक text तो चीजे कैसी है है horizontally है एक button उसके just बगल में text तो मैं क्या करूँगा इसमें एक लूँगा क्या क्या लूँगा sorry row इसमें लूँगा मैं एक row row क्यों लूँगा क्यों क्यों मेरेको बटन उसके just बगल में एक text दिखाना है simply तो मैं इसमें करता हूँ side में यह मेरा है row ठीक है अब क्योंकि मेरा यह row हो चुका है अब इसके अंदर मैं एक लूँगा जल्दी से button तो मैं यहां पर simply यह मेरा एक बटन आ जाएगा अब क्योंकि मैंने row पहले ले लिया तो जो भी चीज में लेता हूँ मैं इसका color change करता हूँ नहीं तो confusion जाओगी मैं इसमें एक लूँगा बटन ठीक है इसको बाहर हम लिख देते हैं बटन और उसके just बगल में एक लूँगा मैं text उसके just बगल में मैं लूँगा एक text visit जिसमें मेरे text show हो जाएंगे तो इसको मैं बाहर दिखाना चाहूँगा arrow से confuse मत होना मैं जो बोल रहा हूँ उसको समझना नहीं तो arrow से पता चले तुम arrow देखते रहेगा और मैं जो बताने चाह रहा था वो समझ ही नहीं पाए ठीक है तो अभी तक हमने क्या के कर लिया हमने टॉप की जो चीजे हैं वो बना लिए उसके बाद text visit बना लिए और जो भी complex सा लग रहा था हमने उसको breakdown किया easily समझ रहे हो तो चीजों को पहले सोचना है कि भाई मैं इसको horizontally लिए या vertically लिए तो मैंने भी यहां पर किया container लि एक रो लिया क्यूंकि मेरको अगर मैं रोल लूँगा तो उसके जस्ट नीचे आएगा और रो इसली ले रहा हूं क्यूंकि मैरके उसके अंदर ना एक button भी दिखाना और text भी तो मैंने simply वहाप एक button दिखा दिया और text दिखा दिया जो कि एक की side में एक आ गया तो यहां त text के बगलना है दूसरा text है तो मैं simply लूँगा एक row मैं simply यहां पे लूँगा एक row ठीक है और इस row के अंदर में लूँगा मैं दो text box एक recommended के लिए और एक और reset के लिए ठीक है मैंने row इसलिए लिया था क्योंकि मैंने text आजू आजू में दिखाने तो मैं इसको भी लिख देता हूं कि यह मेरा text box है ठीक है और मैं इसके लिए भी लिख देता हूं सेम यही चीज है ठीक है इतना समझ में आ गया कोई problem नहीं है अब बात आती थोड़ा सा interesting देखो अब एक ही वीडियो में stack row column तीनों के बारे में चीज़े सीख जाओके अब मेरे को बनाना है यह वाला यूई कौन सा यह वाला अब मैं क्या करूंगा simply यह वाला design बनाना चाहता हूं ठीक है कैसे बनाओगे सबसे पहले मैं क्या करूंगा मेरे को क्यूंकि colorful एक container जाही तो सबसे नाम देता हूं container ठीक है और यह मैं आप एक container रख देता हूं अब देखो जैसी मैंने container लिया अब इसके अंदर के element को समझो इस container के अंदर में एक हमारा image है उसके अंदर text है उसके नीचे उसके नीचे एक और टेक्स और बटन है ठीक है क्योंकि मेरे को अंदर alignment जो है vertically चल रही है एक नीचे एक नीचे एक नीचे एक तो इस container के अंदर सबसे पहले में क्या लूँगा एक अब कोई क्या अंदर डारेक्ट निले सकते बीना कॉलम रोके बट नहीं क्योंकि अंदर आप एक ही विजट्स ले सकते हो अगर आपको में एक कंटीनर लिया है और आब मैंने देखा यह मैंने नूटिस किया कि मैंने भाई मिरको अंदर एक जो टेक्स्ट विजिट है सॉरी जो विजिट्स है वो मेरी वर्टिकली अलाइन हो रखिए तो मैं क्या करूंगा एक जट से एक कॉलम लूँगा अंदर ठीक है मैं सिंपली क्या करूंगा एक यहां पर एक कॉलम लूँगा जिसको मैं नेम दे दूँगा यहां पर कॉलम ठीक है एक कॉलम लूँगा और उस कॉलम के अंदर सबसे पहले क्या लूँगा मैं एक इमेज क्योंकि मैंने column में रखे तो एक image यहाँ पर automatic आ जाएगी icon या image बोल सकते हूँ मैं इसका color change कर देता हूँ अपने rectangular shape का मैं यहाँ पर ले लूँगा थोड़ा सा white अब यह जो मेरा है वो आ जाएगा सबसे पहला मेरा image ठीक है अब देखो यह मेरा आगया सबसे पहले image अब इसके जस्ट नीचे मेरे को टेक्स चाहिए तो मैं simply क्या करूँगा एक टेक्स ले लूँगा एक यह वाला टेक्स लूँगा दिखनी रहा क्या मैं color white चूश करें तो इसके नीचे मैं जस्ट एक यह ले लूँगा और एक और यह ले लूँगा टेक्स्ट और इसके लास्ट में लूँगा क्योंकि यह दोनों मेरे text box है तो मैं इसको लिख भी देता हूं confuse मत हो ना मैं इसको लिख भी देता हूं कि चीज़े है क्या यह मेरा एक image हो गया मैंने यहां पर बाहर image लिख दिया है ठीक है और यह मेरा है text यह मेरा है sorry image नी यह मेरा text visit और यह नीचे वाला है वो भी मेरा है क्या वो भी मेरा है text visit थी है दोनों तो सेम यह है तो दोनों एक ही चीज को target कर रहे है अब देखो उसके नीचे मिले को बनाना है एक text है उसके बगल में बटन है सेम यह वाला scenario बटन उसके बगल में टेक्स मैं क्या करूंगा इसके जस्थ नीचे उसके जिस्ट बगल में बटन दिखाना था। तो मैंने एक रो लिया जिसको मैं बाहर लिख भी देता हूं कि मैंने रो लिया और मैंने यहाँ पर simply row लिख दिया अब इसके अंदर मैं क्या करूँगा एक लूंगा text box एक लूंगा मैं यहाँ पर text box और उसके just bagel में लूंगा मैं एक button ठीक है थोड़ा सा और zoom कर देता हूँ अगर आपको दिखनी रहा हो तो ठीक है तो मैं इसके बाहर जाके लिखता हूँ यह मेरा हो गया button और उसके just bagel में जो मैं लिखा है यह हो गया मेरा text ठीक है तो आयोप आपको समझ में आया होगा कि यह जो भी complex layout था हमने वो कैसे बनाया है देखो हमने सबसे पहले कहा लिया मैं फिर से एक बार समझाता हूँ container उसके अंदर एक column क्योंकि मेरे को vertically चीज़े align करने थी उसके नीचे टेक्स टेक्स रो तो यह जो चीज़ा है ना बहुत ही simple हो जाएंगी जब आप इस तरीके से सूचो के इस तरीके से उसको सोजने है बहुत ही important है अगर आप इस चीज को सीख गए मैं आपको एक टास्क देता हूँ कि आप ऐसे 10 अप्लिकेशन निकालो 10 अप्लिकेशन के UI निकालो मैंने basically एक और रख रखा देखो ऐसा तो आप भी क्या करो multiple UI के screen shots लो उसको लाओ अपने किसी भी whiteboard पे लाओ या अपने copy pen पे लाओ उसको सबसे पहले break करना सीखो कि यह जो चीजें हो कैसे break हो सकती है कैसे row और column stack के हम इसको break कर सकते हैं trust me अगर आप इस चीज को सीख गए तो आपको कोई भी problem नहीं होगी UI को बनाने में ठीक है त अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर दो जिससे आने वाले सारी वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए कैसे बल आइकन दबाने से ठीक है तो आज क्लिक नहीं थैंक्स वाचिंग